हेलो एवरीवन, वेलकम टू माई चैनल, मैं हूँ मनोश शर्मा और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं क्लास 12 का चेप्टर इशो अप शेयर आगे कॉंटिन्यू जिसको हम टी एस ग्रेवाल टेक्स्ट बुक से कर रहे हैं आपको यादो अब तक इसके हमने 1254 कुश्चन कर लिए, आज 55 कुश्चन से स्टार्टिंग करते हैं, मैं कुश्चन को रीड करता हूँ, आप देखिए बड़े लिखा है, रुपी 15 पर शेयर कॉल्ड अप, यानि के कॉल्ड अप है हमारा 15 रुपी, हमारा लिंक 20 से नहीं रहेगा, अब याद रखना 15 रुपी से रहेगा रुपी 10 पर शेयर हैं, एक शेयरोल्डर है जिसने 10 रुपी तो पेड कर दिया, दामाउंट अफ फर्स्ट कॉल अफ रुपी 5 पर शेयर बिंग अनपेड और फर्स्ट कॉल को फेल कर दिया रुपी 15 पर शेयर पेड अप, 15 तो पेड अप वेल्यू बता रखी है, फोर ए पेमेंट आफ रुपी 10 पर शेयर, 10 रुपी में रिशू कर दिया गिव जर्नल एंट्री इन दा कंपनी बुक, तो रिकॉर्ड दा फोर्फिटीड शेयर एंड देर रीशू, फोर्फिट और रीशू के एंट्री करनी है, कैसे करते हैं देखो, अब यह देखो, यह वर्किंग प्या जाए करो, नमबर आप फोर्फिटीड शेयर लिख लो, क प्यार की फेस वेल्यू कितनी बन गई, आज 15 रुपी, जब कॉल्ड अप वेल्यू दे रखी हो तो, 15 में से बता रहा है, 5 रुपी की फेल कर गया, फस्ट कॉल, तो कितना पेड कर गया होगा, 10 रुपी, यह समझा गया, बाद में कंपनी ने उनको रीशू किया, वहाँ प और फिट की एंट्री पास करो, लिखो यहाँ पर डेट डाल दो, 2022 और यह लिखो फस्ट में है, यहाँ लिखो शेर कैपिटल अकाउंट डेबिट, जब भी फॉर्फिट करोगे, कैपिटल डेबिट हो जाएगा, शेर वापसी आ रहा है, इसलिए, टू करो शेर फॉर्फि आपको बताया, शेर की वैल्यू तो बता रखे है, 20, बट कुश्चन में क्या लिखा है, फोकस कर लो, कॉल डप वैल्यू कितनी है, 15, तो 15 बेस रहेगा हमारा, यह रहेगा, यानि कि हम शेर की वैल्यू को 15 मान के चलेंगा, यहाँ लिखो 3000, अच्छा, क्या किया है, उसने 5 रुपी की 1st call fail कर रखी है, वो तो 1st call में आ जाएगा, लिख दो 200 into 5, और जो pay कर गया, वो forfeited में आ गया, बहुत असानी तो है, यह लिख दो 2000, जो received होगा, company को, वो forfeited में, जो failed amount है, या unreceived amount है, वो लिख दो कौन सी call का unreceived amount है, अब यहाँ लिख दो 200 share forfeited for non payment of first call, ल इतने में रीशू कर दिया, लिखा है 10 रुपी, paid up value बता रखी है 15, वो तो share capital में जाएगी, लिखो पहले entry, पहले तो यहाँ date डाल दो May 10, यहाँ लिखो bank आ रहा है, क्योंकि money अब आएगी जब रीशू करेंगे, रीशू का मतलब resale करना, और यहाँ लिखो share forfeited क्योंकि company को loss हुआ, और 2 करो यहाँ पर share capital account, amount कैसे लिखेंगे वो देखते जाओ, number of share तो पूरे 200 ही है, इसके अंदर तो लिखा जाएगा, देखो यह रहा, सब में 200 तो लिखना ही लिखना है, लेकिन जो यह मैं आपको करके दिखा रहा हूं अंदर calculation याद रख लो, यह multiply, यह question में, कितने में issue किया, लिखा हूए question में 10 रुपी, यह रहा, 10 से multiply, यह कितरा बनेगा, 2000, और यहाँ 1,25 का loss हुआ, वो loss में डाल दो, यह जो forfeited है, it is the profit for the company, यह जो forfeited है, it is loss for the company, दोनों दिख रहे हैं क्यो profit क्यों loss, यह profit क्यों हुआ, share cancel हो गया, यानि क्या हमारे पास वापसी आगया share, साथ में उसकी money भी आगई, क्योंकि वो non-refundable है, जब हमने ratio किया, तो share की value तो 15 थी, बट वो ratio 15 में नहीं हुआ, कितने में हुआ, 10 रुपी में, तो 5 का loss है, क्योंकि कम में ratio पाया, इसलिए यह loss बोलते हैं, इसको profit बोलते हैं, यह समझने के लिए आपक यहां इसकी अब narration मना दो, narration में लिख दो ratio of 200 share, और आगे लिख दो 4 रुपी 10 per share, एज रुपी 15 paid up, एक और entry पास करते हैं, याद रखो जो excess profit company के पास बच गया, capital reserve की, क्या entry बनती थी याद करो, share forfeited account debit, कैसे निकलती हैं वो भी अभी बतायता हूं आपको, लिख दो यहा यह आपको easy way समझाने के लिए बताता हूं, कैसे निकलती है यह चीज, लिख लिया करो अपनी, समझने के लिए लिखना यह लिखना नहीं है आपने, profit minus loss, उसको क्या बोलते है capital reserve, profit कौन सा बताया था भी आपको credit में, कितना बता रखा है 2000, लिख दो 2000 यह रहा, loss कितना जब ratio करा, वो यह रहा 1000, लिखो 1000, अब यह transfer कर दो, इसके अंदर यह आ गया, clear है, यह चीज जो मैं calculate कर रहा हूं, यह आपने करनी नहीं है exam में, यहां तो बस यह entry करनी है, और narration दिखानी है, अब इसकी narration लिख दो, लिख दो gain on ratio share, transfer to capitalizer account, यह question हो गया, simple है, पहले forfeit कर लो फिर रही शुकर हो, उसके बाद जितना excess profit बचा, यह profit था और loss हुआ उसी share पर, जो excess amount बच गया, यानि के profit minus loss, वो capitalizer में करो, अब next question करते हैं, मैं read करता हूं, आप देखिए, लिख है, director of Marana Limited, resolved on 1st May 2022, that 2000 equity share of rupee 10 each, 2000 share है, जो की 10 each है, रुपी 7.50 paid, be forfeited, for non payment of final call of rupee 2.50, यानि के 10 रुपी में से 7 रुपी 50 पैसा paid कर दिया, और final call उसने fail कर दिया 2.50 की, on 10th June 2020, 1800 of these share, सारे share ratio नहीं कर रहा, partial ratio है, ratioed for rupee 6 per share, give necessary journal entry, और journal entry pass करनी है, कैसे करते हैं, देखो, देखो, यह summary बना ली, total 2000 share है, share का rate दे रहा है 10 रुपी, 10 में से 7.50 तो paid कर दिया, उसने, यानि के company को received हो गया इतना amount, इतना failed amount हो गया final call का, बाद में company ने reissue कर रखे 1800 share, तो पहले तो forfeited की entry पास करते हैं, या सबसे पहले तो इसकी date डाल दो, लिख दो 2020 और May 1 लिखो या, entry लिखो, यहाँ पर equity share capital account है भी, टू करो याँ पर share forfeited amount, जो received amount हमें उससे, और टू करो याँ पर जो final call fail हुई है, लिखो equity share final call, amount लिखते हैं देखो यह रहा, note कैसे आएगा वो note करो, number of share कितने दिर्खे हैं देखो 2000, या लिखो share capital में 2000 पहले, ये तो number of share लिखे हैं, into करो जो share का rate है 10 रूपी, तो कितना amount आएगा 20,000, ये चीज़ किलिए रोगी, share forfeit में कौन सा amount लिखते हैं जो company को received हो गया हो, ये लिखा वाज 7.50 received हो गया, क्योंकि share older ने इतना paid कर दिया, तो यहां लिखो 2000 into 7.5, करोगे तो 15,000 आ जाएगा लिख दो 15, यहां तक किलिए हो गया, अब इसमें लिखते हैं जो उसने fail कर रख है, कितना है 2000, और into करो 2.5, करोगे तो 5000 आ जाएगा, ये किलिए हो गया, अ आब इसकी narration मना दो, narration वे लिख दो 2000 share forfeited for non payment of final call, अब उसरे इन shareों को रीशु कर दिया, किस rate में रीशु कर दिया, ये लिखा भी हो है 6 रुपी में, और कितने share हैं पूरे 2 नी, 1800, तो उसकी entry पास करते हैं, पहले तो date डाल दो, date लिख दो, यहां पर 2020 थी और यहां लिख का मतलब resale करना, अच्छा loss हुआ, इसलिए debit करो share forfeited account, और 2 करो यहां share capital account, amount कैसे आएगा, बच्छी तरह से note करना ये, number of share दे रखे 1800, इन्टू करो जो share का rate है 10 रुपी, ये तो 18,000 आएगा, या लिखो 1800 share, इन्टू, कितने मेरी issue हो गया, 6 रुपी लिखा वे clear, ऐसे ही लिखो 1800 share, इन्टू करो, या पर 4 रुपी, करोगे तो ये 7,200, ये करोगे तो 10,800 आजेएगा, ये clear हो गया, अब इसकी narration मना दो, लिख दो 1800 share, reshoot, add the rate of 6 per share, अब एक ओर entry पास करते है, capitalizer की, क्या entry बनती थी, याद करो, share forfeited account debit, और 2 capitalizer, अच्छा, अब इसके अंदर एक point ह नोट करो, ये loss है, याद रख लेना, और ये profit है, जो ये दिख रहा, ये जो loss है, ये 1800 share पर loss है, जबकि ये जो profit 15,000 है, ये 2000 पर है, इसको convert करके लाना पड़ेगा 1800 पर, वो working में करते हैं, या लिखो forfeited amount of 1800 share, या से करते हैं, एक formula लगा दिया करो, देखो ये रहा, total forfeited amount लिखो या पर, आप लिख लो ऐसे, total forfeited amount, और लिखो total forfeited share, और into कर दिया करो, number of reshoot share, ये कैसे निकलेगा देखते जाओ, लिखो या पर 15,000, और total forfeited share कितने थे, 2000, ये रहा, लिख लो 2000, और into करो, number of reshoot share, ये formula लगा दिया करो, क्या लिखा है, total forfeited amount, ये रहा, लिख दि हमने कितने reshoot कर रखे हैं, 1800, into करेंगे, जो number of reshoot share है, करोगे, तो value आ जाएगी, 13,500, यानि कि profit पता चल गया, ये company के लिए, एक तरीके से profit है, याद रख लेना, clear है, और ये entry कैसे निकलती है, लिख रहा हूँ, आपने लिखना नहीं है, समझाने के लिए, बस आपको profit minus loss लिखते हैं, याद रख लो, लिखना मत ये चीज याद रख लो, ये profit है, लेकिन ये कितने का था, 2, हम convert करके लिए, कितना, 13,500, लिख दो, 13,500, जब इन share को आपने ratio करा, तो कितना loss दिख रहा है, ये loss बताया, 7,200, इनके difference को लिखते है, 6,300 आ जाएगा, ये capital reserve में जाए ये clear हो गया, अब यहाँ इसकी narration बना दो, लिखो gain on ratio of share, transfer to capitaliser account, question हो गया, तो काफी जी question था, पहले forfeit करते हैं, फिर ratio करते हैं, फिर profit transfer करते हैं, capitaliser में, अब एक और question करते हैं, 57, मैं question को read करता हूँ, आप देखिए, लिख है, sunshine industry limited, issue 20,000 share of rupee 100 each, rupee 25 per share on application, rupee 25 per share on allotment, 50 rupee तो आप मांग चुकी company, add the balance in two calls of rupee 25 each, first call है 25 की और final call भी 25 की, the company did not make the final call of rupee 25 per share, अच्छी तरह से note करना इस point पर, company ने final call नहीं बनाई है, called up value का case बनता है, याद रख लो, share की cost 100 rupee नहीं रहेगी, आप share की cost कितनी बन जाएगी, 75 ध्यान रखना, All the money was duly received with the exception of the amount due on first call, first call पर सारी money मिल गई है, except 400 shares held by Mr. Modi, 400 share जो है, first call पर amount company को received नहीं हुआ, The board of director forfeited these shares, और board of director ने इन share को forfeit कर लिया, and subsequently re-shoot them, rupee 75 per share paid up, paid up value कितनी बता रख की है, 75, for a sum of rupee 28,000 में re-shoot कर दिया company ने, Journalize the above transaction and prepare share capital account, journal entry भी बनानी है, और इसमें एक ledger account बनाना है, उसका नाम है share capital account, कैसे बनता देखती है, सबसे पहले तो journal पर आ जाओ, number of share लिख लो, जितने दे रख है, working में लिख लिया करो, 20,000 दे रख है, share की value कितनी दे रख है, 100 each, आगे installment बता रखी है, यहाँ पर क्या है, तीन installment बनाई हैं बस, last वाली बनाई नहीं, company ने लिख दिया हमने, call the value कितनी बना दी, 75, अब हमारा link 75 से है, एक share older है, Mr. Modi, जिनके पास 400 share है, he is paying only 50 रुपी, कैसे पता चला, first call fail कर गया 25 की, share की cost कितनी है, 100 नहीं, ध्यान रखना 75, 75 में से 50 fail कर गया, तो कितना paid कर गया, 50 रुपी है रहा, फिर नीचे री issue, अब यहीं से question है, और करते चले जाओ, application की entry बनाओ, लिखो bank account debit, टू करो share application account, amount कैसे आएगा, वो भी note कर लो, 20,000 share दे रखें, आपको यह रहा, into करो 25, 25 कहां से आया, यह रहा, application का rate कितना है, 25, number of share कितने है, 20, तो कितना मांगेंगे, 5 लाइक रुपी, यह पैसा आ रहा है, अब इसकी narration लिख दो, लिख दो share application money received, अब second entry करो application पर ही, सब पे दो-द entry है, याद रख लो, बता रख है, इस पर भी दो entry बनेंगी, इस पर भी दो, इस पर भी दो, लिखो share application account, debit to share capital, यह तो amount same यह आएगा, क्योंकि कोई over subscription नहीं है, कोई under subscription नहीं है, इतना amount आ जाएगा, 5 लाइक रुपी, कैसे आ गया, same amount है, 20,000 into कर दो, 25 रुपी, अब इसकी entry ना याद हो रही हो, तो खाली आपको बस यह दो entry याद रखनी है, और installment इनी को बना कर बनती है, उसके अंदर क्या है, जो bank वाली entry है, वो second number पर आएगी, और यह जो है, पहले number पर आएगी, name change कर देना, application word अटा देना, installment का नाम लिख दो allotment, लिखो share allotment account, debit, यह वाली entry लिख रहे हैं, अब याद रखना, यह allotment की entry, allotment due की entry बोलते हैं इसको, और two करो share capital, इसी से तो बनी है, note करो या नी, कई बार student को लगता है, बहुत सारी entry है, याद नी हो रही, याद आपको बस basically application की करनी है, application के बाद allotment इसी से बनती है, देखो, पहले यह बनाई, name change क कर दिया, क्या लिख दिया, share application के जगे, share allotment to share capital, amount कितना आएगा लिखो, number of share तो आपको 20 दे रखे है, जितना allotment की money है, why chance 25 ही है, 25 से multiply करो, कितना amount आजाएगा, 5 lakh रुपी लिख दो, इसमें भी 5 lakh रुपी लिख दो, और इसकी narration लिख दो, allotment money due, अब इसी की second entry, हर installment पर दो बनती है, पहले due की, फिर received, received में यही आएगी, देखो यही, bank account debit, two share क्या आएगा application, अटा दो, allotment लिख दो, लिखो bank account debit, amount खाली change है, entry में कोई change नहीं है, two share allotment account, कितना amount आएगा, note करो, सारी money मिली है, fail किसी ने नहीं करी, तो कितना है, 20,000 into 25, 5 lakh रुपी, लिख दो, यह रहा, और इसकी narration लिख दो, और इसकी narration लिख दो, share allotment बनी received, अब first call की entry बनाओ, वो भी 25 है, इसी पे बनेगी, देखो entry, कितनी आसान है, यादर call allotment word अटा दो, लिख दो share first call account debit, और two कर दो, same यह है, share capital, amount कैसे आएगा, by chance इतना है, यह due की entry है, याद रखना, 20,000, क् सारी installment का rate by chance 25 दे रखा है, तो यह तो 5 lakh हो गया, अब जब यह money मिली है, तो आपको कम मिली है, याद रखना, क्योंकि यहाँ लिखा हुए कि 400 share ने first call money fail करी है, पहले तो इसकी narration लिख दो, लिख दो share first call money due, अब received की entry इसी पर बनती है, देख लो, यह नहीं, यह allotment पहली entry याद करनी पड़ती है, ध्यान रख लो, और सारी entry इसी पर बनती है, यह वाली entry पहले number पर आएगी, name change हो जाएगा installment का application के जगा allotment, bank वाली entry second, उसके बाद की installment आप allotment को देखते हैं, बना दो, क्या लिखा था share allotment to share capital, यहां क्या लिख दिया, मैंने allotment अटा दिया, share first call, two share capital, ऐसे ही यहां लिख दो, bank two share first call, लिखो bank account debit, two share first call, कितना amount आएगा, अच्छी तरह से note करना, वो कैसे आएगा, वाली entry, और कितना आपको उसमें से fail कर गया, एक share older fail कर गया, कितना amount fail कर गया, 400 into 25, करोगे तो यह 10,000 बनते है, 10,000 माइनस कर दो, 5,000 रुपी लिखो, म 90, किलियर हो गया, यह हमने करी है, without call scenario के, इसको with call scenario करना, तब समझ लो कैसे बनती है, bank account debit में 4,90,000 लिखेंगे, call scenario account debit करो 10,000, और two share first call, लिखो 5,000, रुपी, तो दोनों में से कोई भी एक entry कर सकते हो, या इसकी narration मना दो, first call money received, except 400 shares, क्या रोजी, यह तो बन गई अभी अभ call तक बन गई, याद रख लो, final call तो बनी नहीं, तो उसकी entry नहीं करनी, अब company ने इन 400 share को forfeit कर ली है, उसकी entry दिखाते है, share capital account को तो debit करो, अच्छा याद रख लेना, called up का case है, गल्ती मत कर देना कि कही 100 से कर दो, या इसलिए clear मने लिख भी दिया, जब कभी भी company कोई call न का sum करो 75, तो share capital में कितना आएगा, जितने share आपको दे रखे है, मोदी के कितने share थे 400, इन 2 करो 75, करोगे तो 30,000 आजाएगा, अब या लिख दो two share forfeited account, और two करो या पर जो call fail करी उन्होंने, कौन सी करी है, share first call, लिख दो, पहले एक बार ये लिख ले, उसके बाद amount लिख इस करो, total बना 20, 75 रुपी ये बना रखा, 25 failed है, वो तो लिख दो जो fail होई, लिखो या पर, करोगे तो 10,000 आजाएगा, और उसके बाद जो paid कर रखा है, जो company को received हो गया, कितना received हो है, लिख भा 50, multiply कर लो 50, 20,000 आएगा ये करोगे तो, और आब यहाँ पर आप लिख दो, 400 share forfeited for non-payment of first call, अब करते हैं इसकी resue के entry, वो भी बड़े द्यान से लिखना, resue के अंदर clear mention है, 75 paid up, मैंने आपको आया, जब resue करो, तो अच्छी तरह से note कर लो, उसके amount के साथ, कहाँ पर called up या paid up value लिख की है, वो तो आएगी share capital में, और जो amount लिख है कि कितने में resue की ह वो बैंक में, तो पहले तो entry लिखते हैं, लिखो bank account debit, bank debit क्यों हो रहा है, क्योंकि money आ रही है company के पास, और यहां लिखो share forfeited amount, यह एक तरीके का loss है, resue करते time, टू करो share capital account, amount देखो अब कैसे आएगा तरहा, ध्यान से लेखते चलना, ध्यान से करते जाओ, यह देखो 400 share ह call the value बतार किया paid up value 75, multiply कर दो 75 से, कितना आ जाएगा 30,000, कता है 28,000 में resue हो गए share, यह लिखा वा, यह question में mention अच्छी तरह से लिख लो, और यह share forfeited में आएगा 2,000, कैसे आगया 2,000 वो भी समझ लो, आपने 30,000 के share को कितने में resue किया 28,000, तो जो difference रहा गया वो loss है, यह आ generation लिख दो, 400 share resued for be 28,000, add 75 paid up, अब इसकी एक और entry पास करते हैं, याद रख लो capital जर की, जो gain हुआ होगा, लिखो share forfeited amount debit, अभी amount बताते हैं आपको कैसे आएगा, क्यों करो यहापर capital रिजर, मैंने आपको बार बार repeat कर रहा हूँ, profit minus loss बनता है, कैसे बनता है profit, यह profit दिख था, क्यों profit हुआ, क्योंकि company ने membership cancel कर दी, और condition है membership cancel जब होगी, जो amount shareholder ने company को fail कर रख है, it is non-refundable, company के पास ही रह गया, वो 2000 minus कर दो, कितना amount आजाएगा, 18,000, लिख दो 18, यह बन गया बार, अच्छा, इसमें direct minus हमने कर दिया, convert करने की जरुत नहीं थी, जैसे 56 question में क्य क्या था, note करो, 2000 share थे, बट ratio सारे नहीं करे, 1800, तो profit को convert करना पड़ा, यह profit को convert करने की जरुती नहीं, क्योंकि जितने share forfeit हुए, उतने ही ratio कर दिये, अब इसकी narration बना दो, narration में लिख दो, gain on ratio of share, transfer to capital manager account, तो यह तो हो गया, हमारा यह question पूरा, यह हो गया, यानि कि पूरा, आपने starting से करा, journal entry, फिर for feature करा, फिर issue, अब इस question में requirement है, कि share capital account भी बनाना है, तो आप उसको बनाते हैं, यह ledger है, debit और credit side है, याद रख लो, 4 column इदर खुलेंगे, 4 column इदर खुलते हैं, date है, particular है, jf amount है, date और jf में लिखेंगे नहीं, दे नहीं रखा कुछ, फिर particular amount में ल share application, 2 share capital, 5 lakh रुपी, share capital चेक करो, credit में दिख रहा है, या debit में, इदर दिख रहा था, credit side याद करो, 5 lakh रुपी, या लिख दो, by share application account, deposit account लिखते हैं, ledger posting है, याद रख लो, कितना amount था, 5 lakh रुपी, ध्यान आरी entry, वरना entry खोल लो, अपनी application पर दो entry करकी है, एक bank वाली entry है, औ एक non bank वाली है, non bank में चेक करो, share capital credit में लिखा था, तो credit आ गया, ऐसी अब allotment में चलो, हम बना रहे एक share capital, जिस journal entry में share capital आ रहा होगा, उसी की posting होगी, और वो debit में लिखा होगा, journal में, तो debit side आएगा, credit में लिखा होगा, journal में, तो credit side आएगा, अब देखो allotment की due entry हमने क् share allotment account debit, to share capital, share capital की दर दिख रहा है, credit, तो पहली बात तो credit आएगा, deposit account क्या रहा है, share allotment, लिख दो, बहुत आसान है, यह 11th काई पार्ट है, ledger posting, आज कल बनता है कि कोई भी आपको बीच में से दे देगा, पूरा question देगा, कहेगा share application account बना दो, तो ledger है, जहाँ जहाँ share application पोस्टिंग कर दो, अब इसने कहा दिया, इस question में share capital बना के दिखाओ, तो share capital बना देंगे, अब first call पे आओ, first call पे भी due की entry क्या थी, share first call account, two share capital account, share capital credit हो रहा है, याद रख लो, तो credit में लिखो, पहले amount लिख दिया करो, कभी गलती नहीं होगी, यहाँ लिख दो, two share first call account, यह तो हमारी जो installment थे, उनकी entry पास हुई है, अब जरा चलते हैं, जब हमने उसको forfeit करा, तो forfeit के time पे क्या करकी थी entry, हमने करकी थी share capital account, debit, और अब debit बोल रहा हो, मैं याद रख लेना, और two share forfeited, और two share first call, तो share capital कि दर दिख रहा है, debit में, तो debit में आ जाओ, और उसके opposite अकाउंट दिख रहे है, एक तो share forfeited, वो लिख दो, हर entry सोच के करो, और दूसरा account कौन सा दिख रहा था, two share first call, वो लिख दो two share first call, रखी है, share capital account, debit, two share forfeited, उसमें लिखा वा था 20,000 नोट करना, और two share first call था, उसमें 10,000 रुपी लिखा था, ये चीज़ के लिएर हो गई, जर्नल लिख लो, जर्नल से पोस्टिंग कर दो, अब रीशू पर चलो, रीशू के अंदर हमने एक entry pass कर रखी है, bank account debit, share forfeited account debit, और two share capital याद करो, हमने सारे shareों को रीशू कर रखा है, 28,000 बैंक में लिखा था, two share forfeited, और two share capital, share capital कि दर दिख रहा है, credit, तो credit में लिखा account, 28,000 लिख दो, और दूसरा कौन सा दिख रहा था, share forfeited account, 2000, वो लिख दो, last entry में capital नहीं आ रहा, इसलिए लिखेंगे नहीं, क्या बनी थी, share forfeited account debit, two capital जो, share capital नहीं आ रहा, जिस जर्नल में share capital आएगा, वो ही आएगी आपर, clear हो गया, अब इसका total करते है, total करते हैं, तो देखो, 15,30,000 बनता है, इधर का total, लिख दो, 15,30, ये वाली side, बड़ी है, जो बड़ी है, वो दोनों तरफ लिखी जाएगी, इधर कितना बन रहा है, 30,000, जो difference आगे, आपका 15,00, वो लिख दो, two balance sheet, ये balance sheet के अंदर जाएगा, याद रख लेना, share capital वाले head में, आगया section, आपको मारी वीडियो अच्छी लगती है, प्लीज इसको like and subscribe कीजिए, thanks for watching my video, next class में जल्दी मिलते हैं,